हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आप सब कैसे हैं? आज मैं आपके साथ ये चीकू का प्लांट शेयर कर रही हूँ, जिसमें फ्रूट तो आ रहे हैं लेकिन छोटे छोटे होके ही उस वो गिर जाते हैं। तो आज हम लोग इसमें खाद देंगे, इसमें डालेंगे। और ये मेरे यहाँ दीदी क्या लगा हुआ है, जो कि मैं यहाँ पे आई हुई हूँ छुट्टियों में, तो हमने कहा चलिए आपके साथ शेयर करते हैं कि कैसे खाद देते हैं। तो जो इनके पास खाद थी, मैंने कहा चलिए वही डाल देते हैं। और देखिए इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है फिर से। तो और देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। अभी ये पके नहीं है क्योंकि इसकी जो ग्रोथ होती है स्लो होती है, थोड़ा टाइम लगता है। और ये देखिए मैंने किनारे किनारे से मिट्टी को खोद दिया है, इसकी गुड़ाई कर दी है। और ये इनके पास खाद थी तो मैंने कहा चलो डाल देते हैं थोड़ा सा। तो इसमें एक चम्मच के आसपास मैंने, अभी गर्मी भी हो रही है बहुत तो ज़्यादा खाद नहीं देंगे, बस थोड़ी सी खाद दे के और फिर इसको मिट्टी से ढक देंगे। और फिर इसमें मॉर्निंग में हम पानी देंगे, अभी पानी नहीं देंगे। और इस तरह से जो इसमें कमी होगी वो पूरी हो जाएगी और ये जो फल गिर रहे हैं अब नहीं गिरेंगे। और थोड़ा तो गिलहरी भी खा के चली जाती है। और ये देखिए इनके यहाँ अडेनियम लगा हुआ है और इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी है और इनके कोटेक्स भी बहुत बड़े बड़े हो गए हैं। ये देखिए, और इसकी प्रूनिंग कर देते हैं और फिर ये इसकी अच्छी सी ग्रोथ हो जाती है। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। और मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे शेयर भी करें। और ये स्पेरिगस, और ये तो इसकी नीचे से ही रूट्स निकालते हैं जो बेबी प्लांट्स, उसी में से हम लोग लगा सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये सुदर्शन का प्लांट है जो कि इन्होंने बॉटल में लगाया हुआ है। और इसकी देखिए रूट्स कितनी अच्छी हैं और कितनी हेल्दी है। सो फ्रेंड्स, आप सुदर्शन को भी अपने रूम में लगा सकते हैं इस तरह से।
और ये इन्होंने <laughs> सो प्लांट लगाया हुआ है और एक ये दूसरा। और इसमें देखिए बहुत हेल्दी लीव्स हैं इसकी। और मैंने यहाँ थोड़ी परचेजिंग भी की हुई है प्लांट की। ये जो भैया थे उन्होंने मनी प्लांट की वैरायटी बताई है फोर टाइप्स की। अलग अलग लीव्स हैं तो मैंने वो भी ले लिया है कि घर जाएँगे तो इसको हम लगा लेंगे। सो फ्रेंड्स मैं इसका वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँगी जब इनको बास्केट में लगाऊँगी। और ये देखिए, यही सुदर्शन है जो बाहर गमले में लगा हुआ है और इसी के बेबी प्लांट्स जो निकले थे, उसी को कट करके उन्होंने बॉटल में लगाया हुआ था। So okay friends, bye.